नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपके साथ प्राची कुमारी। देश दुनिया की तमाम खबरें जानने के लिए मेरे साथ बने रहिए आरपी समाचार पर, जहाँ देखेंगे खबर सच।
राजभवन और विधानभवन में आयोजित कार्यक्रम में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के प्रस्तावित आगमन के मद्देनजर सोमवार को लखनऊ की यातायात व्यवस्था बदली रहेगी। डायवर्जन व्यवस्था सुबह आठ बजे से लागू होगी। वहीं भारी कामर्शियल वाहनों का आगमन शहर के अंदर प्रतिबंधित रहेगा। उन्हें शहर की सीमा से ही अन्य वैकल्पिक मार्गों के लिए मोड़ दिया जाएगा। यह जानकारी डीसीपी ट्रैफिक सुभाष चंद्र शाक्य ने दी। केकेसी तिराहे से राणा प्रताप चौराहे की ओर उदयगंज, सिंचाई भवन से एनेक्सी की ओर एवं हुसैनगंज से आने वाले वाहन लाल बहादुर शास्त्री तिराहे से विधान भवन की ओर बंदरियाबाग चौराहे से डीएसओ चौराहा की ओर कैसरबाग आनंद सिनेमा हॉल चौराहे से बर्लिंगटन, बाबू भवन और रायल होटल चौराहे की ओर रायल होटल चौराहे से सिसेंडी के मध्य निर्धारित समय के बाद वाहनों का आवागमन प्रतिबंधित रहेगा। लोको चौराहा, कुंवर जगदीश, आलमबाग अथवा सदर कैंट के रास्ते लालबत्ती चौराहा अथवा उदयगंज तिराहे से सदर फ्लाईओवर के रास्ते गोल्फ क्लब, गांधी सेतु एक हजार नब्बे अथवा लालबत्ती चौराहे से कैंट के रास्ते बांसमंडी, मत्था, आलमबाग अथवा परिवर्तन चौक, हनुमान सेतु के रास्ते सिसेंडी की तरफ से आने वाले वाहन लालबाग की और संकल्प वाटिका तिराहे से बैकुंठ धाम, बालू अड्डा, गांधी सेतु, गोल्फ, बंदरिया बाग, लालबत्ती के रास्ते संकल्प वाटिका, सुशीला स्मृति का तिराहा, हनुमान सेतु, परिवर्तन चौक चौराहे से क्लार्क अवध के रास्ते लालबत्ती चौराहा अथवा गोल्फ क्लब के रास्ते सिकंदरबाग चौराहा। जाम में फंसे इमरजेंसी वाहन तो करे सूचना। डीसीपी ट्रैफिक ने बताया कि अगर अपरिहार्यता की स्थिति में वैकल्पिक मार्ग पर जाम लगा है तो इस स्थिति में एम्बुलेंस जिसमें मरीज हो और जाम में फंसा हो तो ट्रैफिक कंट्रोल रूम के मोबाइल नंबर छह सौ अड़तीस करोड़ तिरानवे लाख चार हजार दो सौ बयालीस, नौ सौ पैंतालीस करोड़ चौवालीस लाख पाँच हजार एक सौ पचपन पर संपर्क कर सूचना देनी होगी। सूचना मिलते ही ऐसे वाहनों को प्रतिबंधित मार्ग से ट्रैफिक पुलिस निकलवाएगी।
चैनल को लाइक और शेयर करना ना भूले, आइकन बेल दबाना बिल्कुल ना भूले, जिससे प्रत्येक जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके, जैसे कि प्रत्येक दिन का राशिफल, प्रत्येक पर्व का आर्टिकल, नई और ताजी खबरें।